दिरन्वी शोक्लिफ्स में स्वागत है आपका बस देखते रो और सीखते रो सर ताकि लोग SP वेट सवर को ज्यादा जाने इसलिए मैं ये सवाल पूछ रहो प्लीज डोंट मैंड एक बार आप अपना हाथ दिखा सकते हैं कैमरे के सामने और समझाइए कि इस हाथ के वीचे स्टोरी क्या है ये हाथ पुरा कट गया था ये एक अटैक हुआ था ये हाथ पुरा रीकंस्टक्ट किया है कही बार मैं जब सुलूट करता हूँ तो ये उंगली सीधी नहीं हो साथ यह जो उंगली है, यह दो पिन पर खड़ी है, तो इसको रीकंस्टक्ट प्लास्टिक साजजन ने किया है, तो यह मैं DIG बारामूला था, बारामूला कुप बार्डर रेंज, एक बार्डर एरिया है कश्मीर का, यह 23rd March 1999 की बात है, तो I was looking after the charge of IG कश्मीर, IG कश्मीर का मेरे पास चार्ज था, तो मैं 4-5 दिन के लिए स्री नगर एड़कॉर्ट, कश्मीर वैली का जो senior most police officer होता, IG कश्मीर, inspector general police, तो मैं उसका चार्ज मेरे पास था, I was asked to station in स्री नगर, जो मैं 4-5 दिन के लिए वहाँ आया था, दिन भर anti-terror operation करते रहे, शाम का वक्त तो मुझे message आया कि आपको बापस 12 मूला, कल half the cabinet is coming there, सोपूर में, तो आप बहाँ आये, मैंने गहाँ मेरी जरूरत नहीं है, मैं range DIG हूँ, district SP and district magistrate दोनों हैं, तो they can handle it, but I was told कि नहीं आप भी वहाँ जाएगा, तो मैं operator को बुला के बोला, कि आप गाड़ी, गाड़ियां तियार करिये, मुझे बापस 12 मूला जाना है, तो operator ने सोचा कि DIG साब बापस जाएंगे, वहाँ खाना नहीं होगा, ओ खाना मुझे बहुत महिंगा पड़ा, उन दिनों हमारे पास mobile नहीं होते थे, 99 की बात कर रहा हूँ, these mobiles were not there, तो हमारे पास communication का system होता था था, wireless sets, तो wireless set पे उसने बोल दिया कि खाना तियार रखिये, DIG साब आएंगे, that was intercepted by terrorists, the two groups, one from Krangshivan in Sopur, and one from somewhere near, down the hill, टंग मरके, उन दोनों ग्रॉप्स ने प्लैन किया कि ये आ रहा है, इसको आज अटेक करेंगे, तो उनोंने एक पुथखा गाउं है, which is one kilometer shot of Sopur crossing, बारमुला को जाते हुए, जो highway है, national highway, Srinagar to बारमुला, तो उधर उनोंने पुरा गाउं खाली कराया, दोनों तरफ सडक के, जो दुकाने थी, उसके उपर UMG, Universal Machine Guns पिट की, और जब हमारा motorcade आया, उसपर सैंकडो गोलियां चलाए, front S car, JN के पुलीस का था, उसपर गोलियां आई, वो निकल गया, उसके बाद मेरी car थी, जो bullet proof थी, ठैंक्स गॉड के bullet proof थी, अगर उसपर कोई hundreds of bullets आई, और अगर वो bullet proof नहीं होती, तो बढ़ता बन गया था, तो उसमेंसे लेकिन और एक गोली जो है, वो front, जो bullet proof glass था, उसको pierce कर गया, because bullet proofing is against AK-47, not against universal machine gun, उसका power ज्यादा होता है, वो repeat fire होता है, बार बार, एक ही जगह, तो तो तोड़ देगा, तो उससे गोली निकली और driver को, उसका left shoulder से cross कर देगा, दूसरी गोली जो है, वो side से निकली window से, window में वहाँ लोहा पतला होता है, वो मेरा हाथ पुड़ा काट कई, इतनी देर में terrorist ने, वो कोई 18 terrorist थे, 17-18 terrorist, उसमें से एक terrorist आया, he wanted to take me hostage, तो मेरी गाड़ी fortunately locked था, वो दरवाजा कोलने के लिए कोशिच कर रहा था, ताकि मुझे kidnap करे, that was his intention, but he could not open the door, but इतनी देर में मेरी गाड़ी खेच के, मैंने अपने driver को, जो injured था, उसको उमने पीट पे, हाथ मार के, की गाड़ी निकालो, I knew, अगर आप उस situation से निकलोगे नी, you will be killed, तो इतनी देर में उनने पीशे से grenade मारा, एक splinter जो है, वो मेरे, उस left window से निकल के, मेरे skull में गुस गया, I was lucky कि ब्रेन को damage नहीं किया, उसने skull में जाके embed हो गया, but bleeding होने लगी इतनी, और हाथ कट गया, इधर grenade लग गया, splinter, but I, एक उस वकत मुझे एक तो पहली thought, भगवा की तरफ गई, और दूसरी thought, family की तरफ, and then third thought came, जो हमने सीखा था training में, कि ambush जो ऐसा होता है, उसका best way to, is to escape from the ambush, because you don't know where your enemy is, तो मैंने driver और उसको कहा कि गाड़ी निकालो, तो उसने, जब मैंने बोला, हिमत की injured condition में, गेर लगया, गाड़ी किच गई, because bulletproof गाड़ी भारी होती है, हलकी जी बारिश हो रही थी, अंदेरा था, रात का बकत था, but I took over the wireless set from that operator, and called Baramula, that आप hospital में operation theater ready रखिये, और deputy commissioner SSP, और SHO को बो लिए, वहाँ डॉक्टर सर्जन हो वहाँ से अभी भी 10 km था, तो my worry was bleeding से death हो जागी, but when I reached there, fortunately blood was there, operation was there, there was no anesthesia available, local anesthesia, जिस तरह से बोरी को सीते हैं, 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 इतनी देर में, GOC, the army GOC came, he said, we can't shift you, because the doctors are saying, we can't operate your head here, Baramula, so you have to be shifted to Srinagar, पर रात को ROP लगानी पड़ेगी, क्योंकि helicopter नहीं आ सकता, तो रात को army की ROP लगा के मुझे, Srinagar base hospital, 92 base hospital में, रात को operate किया, and ये splinter निकाला army base hospital में, दूसरे दिन, एक मिनट सब, थोड़ा सा rewind करता है, let's rewind to just before the ambush, जब ambush की पहली गोली चली, आपकी पहली reaction क्या थी, क्या तिल रहा था आपके दिमाग में? I was not expecting के attack होगा, but I was taken aback, जब बैली गोली चली, तो आवाज आई, क्योंकि अंदर तो गोली आई नहीं, क्योंकि मैं bulletproof गाड़ी में, मैं ड्राइबर और अपरेटर को बोले ये क्या है, बोला सर अंपर हमला होगा है, and that is the moment I got extra alert, and I, उस तरफ, रात का कोई, you know, साड़े आठ का टाइम होगा, साड़े आठ के बीच का टाइम, रात का बगए था, 23rd March 99 की बात है, और हलकी सी बारिश हो रही थी, तो अंधेरा था, तो पता नहीं लग रहा था, कहां से गोली आ रही है, और कौन मार रहा है, because वो दोनों तरफ चुपे हुए थे, तो अधेरा नहीं तो घ्रमे की बात है, तो अम्हेरा था रही है, और क्छिपश प्रेश कट्सेनल साड़े होगा, तो असाल क्वाला सुपे हो तो अधेरा था था, दू खान मेरा जो रेर असकाड था से जा क्याश में लिच आरपर्सू ऐठ का का एट critique जो है वो नान बीपी जिपसी थी, उसको, हैट कांस्टेबल को यहां गोलियां पेट में ब्रस्ट आया, और ही इन फैक्ट उसके अंतनियां बाहर आ गया, और ही डाइट, बिफोर वी कुट इवन रेस्क्यू हैं, तो यह सारा हुआ इतनी देर में मेरी स्पेशल आपरेशन ग्रॉप आगया, SP आगया, and then the operation was launched to get the status, लेकिन, when I asked, when you know, when I again came back after two months, I asked CRP boys, you had LMG, why did you not fire back? तो अग्मारे पास हमने जो मैगजीन था ओचलाया लेकिन उन जनों CRP युज टो चरी इन बॉक्सी है तो उननों एक्ट्रामूनिशन तो ओच जो इनिशल फायर कर दिया एक मैगजीन खातम हो गया उसके बाद उन्होंने जंप कर दिया और अमूनिशन जिफ्सी में रह गया जब हाथ पे गोली लगी थी, you realized you were injured? I realized, because blood ही blood हो गया, but spur of the moment में गरम उस वकट तकलीब नहीं होती, तकलीब बाद में होती है, उस वकट तो गरम गरम इंज़ी थी, तो pain तो शुरू में हुई, but पाद में, then you feel the pain, and exactly क्या हुआ था? यह पूरा हाथ कड़ी है, it is reconstructed, यहां से, यह उड़ गया न, यह जो मास है, यह फिर जब मेरी दिल्ली में सर्जरी हुई, वो उसको इधर चेस्ट में लगाया, और यहां से दो तीन महीने रहा यह हाथ, और इधर चेस्ट से जो flesh है, वो इसमें आया, फिर इसको काट के, इसमें flesh लाया, और इसको pin पे hold किया, आपका transplant हुआ है, basically, fingers का, fingers, तो this is how एक Dr. Suresh Gupta होते थे, most famous plastic surgeon of Delhi, but I don't think he would be alive, नो, उन्होंने यह मेरा treatment किया, अभी problem होते हैं आपको? ने, मैं, मैं पूछा था, आप सीधा क्यों नही रखा उंगली, तो उसने कहा कि, जब आव अंगुठा बंद, मुठी बंद करोगे, तो यह उंगली ऐसे रहेगी, इसलिए उनने ऐसे बनाईए, इस तरह से, तो that is why I think he was very, very professional, so this is a wonderful job he's done, so I am able to do my job. I feel horrible. तब में, तब नहीं, उस वह पता भी निजए. तब पता चला। उस मोर में star14 में वा सिर्वी और में शहांथार मेंजांए।..... तो ध्यान जैसे मैंने कहा मेरी थॉट्स तीन जगा गई तो तो मैं फैमिली तो लॉट कृष्णा एंद दी टीचिंग आइड लर्निंग आइड इन नैशनल पोलीस अड़मी हैदरवाद वो स्प्लिंटर के बारे में बात करना चाहूँ है। तो वहिकल वास फुली स्वोक्ट इन ब्लड अगर आपको ये क्लिप अच्छा लगा ऐसे हजार क्लिप्स अप्लोड किये गए इस चैनल पर बस देखते जाओ और सीखते जाओ झाल झाल